बढ़ते हैं आगे उत्रप्रदेश के मुख्य मंत्री योगी आदत तैनाथ आज योग दिवस की तैयारियों की समिक्षा करेंगे जानकारी देदे की 21 जून को अंतराष्टे योग दिवस के मौके पर रामा बाई रैले स्थल में पीयम मूदी योग करेंगे इसी की तैयारियों को लेका सीम योगी आज सुबह करीब साड़े दस बजे सचवाले में बैठक करेंगे इसके अलावा दोपहर बारह बजे सीचाई और प्रेटन विभागों के साथ समिक्षा बैठक भी की जाएगी शाम चार बजे विजन 2017 को लेकर मुखे मंतरी एक खास बैठक करने वाले हैं अगली खबर की तरफ रोख करते हैं जारखन से जहांके गीर ही डी के पास एक बड़ा ट्रेन हाथसा होते होते बच गया तरसल नकसलियों ने कर्माबाद और चिचाकी स्टेशन के बीच रेल लाइन को विस्पोर्ट कर उड़ा दिया था जिससे पटरी का करीब एक मीटर हिस्सा उड़ गया इसे पहले कि इस लाइन पर कोई ट्रेन आती लोगों ने इसकी जानकारी रेल प्रिशासन को दे दी जिसके बाद इस रेल खंड पर गुजरने वाली ट्रेनों को जहां का तहां रोख दिया गया इसके बाद अजारी बाग रेलवे स्टेशन से रेल अधिकारी मौके के लिए रवाना हुए तब जाकर मरम्मत का काम शुरू हुआ। फिलाल धनबाद रेल खंड पर अप एंडाउन दोनों लाइने बाधत हुई हैं। वहीं जमु कश्मीर के इत्राल में सब्जार बट के मारे जाने के बाद हिजबूल ने थोड़ी दिर बाद ही अपना नया कमांडर नूक्त कर दिया। आतंकी संगठन हिजबूल ने नय कमांडर का नाम रियाज नाइको है। जानकारी देरे के बुरहान और सब्जार की तरह ही रियाज भी टेक सिवी है और बताया ये भी जाता है कि वो घाटी में धर्म निर्पेश संस्कृती को बढ़ावा देने में यकीन रखता है। कुछ महीने पहले ही एक वीडियो जारी करने के बाद रियाज चर्चा में आया था। 11 मिनट के वीडियो में उसके सयूगी जुबैर की तरफ से कश्मीरी पंडितों को संबोधत करते हुए उनसे घाटी में लोटनी की अपील की गई थी। वीडियो में कहा गया था कि हम कश्मीरी पंडितों से आग्रे करते हैं कि वो वापस घाटी में लोटाएं। प्राटे और जावेद अहमद बाबा और फगाजी से बैंक और संपती के दस्तावेज लाने के लिए भी कहा गया। इसे पहले एनाईये की टीम ने इस महीने के शुरुवात में ही लगाता चार दिन तक इन लोगों से पूच्टाच की थी। नाशनल फांसट के अध्यक्ष का नाम भी प्रारंभिक जाच में शामिल है। कश्मीर में आशांती फैलाने की बड़ी साज़श में शामिल 13 अरोप्यों की जानकारी एनाईये ने जुटाई है। वही नोईडा के एक्सपिरिस्ट्वे पर एक बार फिर दर्दनाक हाथसा देखने को मिला। नोईडा के सेक्टर 49 थाना शेतरक्त में महमाया फ्लाई ओवर के पास टाटा 407 गाड़ी का टायर पंचर हो गया जिसके वजह से गाड़ी पेखामू हो गई और सड़क किनारे खड़ी बाकी गाड़ीों को टककर मारती जिसमें दो लोगों को अपनी जानगवानी पड़ी जबकि एक शक्स गंभी रूप से जखनी हुआ है जिसकी इहालत नाजूर बताई जा रही है फिलहाल बेहतर इलाज के लिए उसे दिल्ली रेफर किया गया है फ्लाई ओवर है आपका मामाया इसके बगल में ये है और एक आलू के लदी वी ट्रक थी इसका अगला टायर जो ब्रस्ट कर गया और घिसटते वे जो है दो गाड़ीों को और टकर मारी उसी में दो लोगों की तो इस पार्ट पही मौत हो गई है एक आदमी अभी गायर अस सकता था ये सवाल इसलिए उट रहे हैं क्योंकि इस मामले में पुलिस की एक बड़ी लापरवाही का खुलासा हुआ है दर असल लखनव पुलिस के मताबिक आईए इसकी मौत की खबर MCR यानि की मौडन कंट्रोल रूम में सुबह 6 बच कर 10 मिनट पर ही दे दी गई थी जबकि बुद्वा सुबह हजरत गंज के नरही इलाके में कॉल सेंटर से जॉब कर रहे मीरा बाई के रास्ते घर जा रहे शक्स ने इसकी जानकारी सुबह 5 बच कर 23 मिनट पर ही MCR को दे दी थी रिकॉर्ड के मुताबक रास्ते में गेस्ट हाउस के नजदीक एक शक्स रोड के बीचो बीच और दे मू पड़ा हुआ देखा गया इसकी खबर उसने ततकाल MCR 100 नंबर को मुबाइल से दी चश्मदीद और MCR रिकॉर्ड भी इसकी पुष्टी करते हैं हाना कि खबर मिलने के साथ ही MCR ने ये जानकारी हजरत गंज कोतवाली में भी दी शुवाती घटना स्थल पर सूचना मिलते ही MCR पुलिस को पहुँचना चाहिए था लेकिन बावजुदस के 40 मिनट बीद गए MCR पुलिस सहित संबंदत थाने की पुलिस भी वहाँ पर नहीं पहुँची इस मामले में MCR के अधिकारियों ने दोशी पुलिस वालों के खिलाव जाच के आदेश दे दिये हैं ऐसे में सवाल खड़ा होता है कि अगर सूचना पुलिस को 40 मिनट पहले ही मिल गई थी तो पुलिस वक्त रहते मौके पर क्यों नहीं पहुँची और अगर पुलिस वक्त पर पहुँचती तो शायद IES अनुराक्तिवारी को बचाया जा सकता था फिलाल अब इस मामले में फॉरंसिंग जाच रिपोर्ट का अंतजार किया जा रहा है तो वहीं यूपी पुलिस जाच के लिए अब परिवार के साथ करनाटक की तरफ भी रुख करेगी अगली खबर के तरफ बढ़ते हैं उतर परदेश से मुखे मंतरी योगी आद तेनाथ एक तरफ खानून विवस्था को मजबूत करने की बात कर रहे हैं तो दूसरी तरफ उनी के विधायक खानून विवस्था को अपनी जागीर समझ कर नियमों को ताख पर रखकर उनका खुले में आम मज़ाक उडाते दिखाई दे रहे हैं मुजफर नगर की खतौली विधान सभाश शेतर में केंदर में बीजेपी सरकार के 3 साल पूरा होने के मौके पर एक कारेकरम कायोजन किया गया था और इस कारेकरम में बोलते हुए बीजेपी विधायक विक्रम सेनी ने चालान काटने वाले पुलिस अधिकारियों को मंच से ही खरीखोटी सुनाई उन्होंने एक मामले को कारेकरताओं से माड़ते हुए कहा कि उन्होंने चालान काटने पर पुलस अधिकारियों को नसीहत दी थी कि अब ये तुम्हारे खुपा की सरकार नहीं है आईए क्या कुछ सुनाते हैं कि बीजेपी विधायक विक्रम सेनी ने कहा हाला कि आपको याद होगा कि ये कोई पहली बार नहीं है जब विवादों में आये है विक्रम सेनी इससे पहले भी कई बार उनकी जुबान को इसी तरह के शब्द सामने ला चुकी है आपको जानकारी देदे कि कुछ दिन पहले बीजेपी विधायक विक्रम सेनी ने धमकी दी थी कि जो लोग गाय को मारेंगे या उसका अपमान करेंगे उनकी तांगे तोड़ दी जाएंगी आपको जानकारी देदे की खतौली से विधायक विक्रम सैनी पहले भी इस तरह के विवादित बयानों को लेकर सुर्खियों में रहे हैं 2013 के चर्चित मुझफर नगर दंगो के वक्त भी विक्रम सैनी पर भड़काउ भाशन और दंगो का आरोप लगा है इसके बाद जिला प्रशासन ने हलांकि रासुका की तहट कारवाई करते हुए सैनी को जेल भेज दिया था पर एक बार फिर से विवादित बोल की वज़ह से उसुर्खियों में